Hello everyone, welcome back. ये real analysis m.sc level course है और सो, इसमें हम लोग अभी तक कुछ थ्योरम्स, डेफिनेशंस, बेसिक चीज़ें देख लिए थे और उसमें हम लोगों ने एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम कवर किया था जो था कि U P F alpha minus L P F alpha is less than epsilon अगर हो जाए तो ये नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन होता है for f to be Riemann Stieltjes integrable. ठीक है, और ये एक इतना इंपॉर्टेंट थ्योरम है कि इनफैक्ट ये प्रीवियस ईयर में भी पूछा गया था, तो अगर आपने नहीं देखा है तो वो मैंने लेक्चर टू में कवर किया है, आप उसे ज़रूर देख लेना। सो, अभी हम लोग ये थ्योरम और कुछ एग्जांपल्स पे बात करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट कि ये क्या है कि एफ एक कांस्टेंट फंक्शन दिया हुआ है defined by f x equals to k. So f x is equals to k है। अगर मैं इसका कुछ ग्राफ बनाऊं तो ये इस टाइप का है, ठीक है, ये के है यहाँ पे, और अल्फा एक मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग फंक्शन है, सेम कंडीशंस है। प्रूफ क्या करना है, a to b f d alpha exist कर रहा है। सो एग्जिस्ट करने का मतलब क्या है कि अगर मैं दिखा दूं और दिखाना है कि a to b f d alpha जो है वो इसके इक्वल होगा, तो ये इक्वालिटी जब दिखानी होती तो हम लोग क्या करते हैं कि लोअर इंटीग्रल को अपर इंटीग्रल के इक्वल दिखा देते तो हमारा काम हो जाता है। ठीक है, <clears throat> जैसे ही ये दोनों इक्वल हो जाएगा तो हम लोग बोलेंगे कि ये जो है ये एग्जिस्ट कर रहा है और फिर इंटीग्रल इसके इक्वल हो जाता है, जो भी इन दोनों का जो भी इंटीग्रल आया, तो हम लोग प्रूव करते हैं फटाफट। तो सबसे पहले क्या है, हमें ए बी में बात करने के लिए बोला है, तो ए बी का हम लोग सबसे पहले क्या करते थे, सबसे पहले हमें पार्टीशन चाहिए, तो हम एक फटाक से पार्टीशन बना लेते हैं। पार्टीशन को मैं पी नाम दे देती हूँ और पार्टीशन को कुछ मैं इस तरह बना देती हूँ कि एक्स नॉट एक्स वन, वही अपना पुराना पार्टीशन जो चल रहा है। तो ये एक बेसिक पार्टीशन होता है जो हम लोग इजीली बना सकते हैं और सॉल्व कर सकते हैं इसके हेल्प से। अब हमें क्या करना पड़ता है इसके बाद, अगर आप ध्यान से देखो तो ये जो होता है एफ डी अल्फा, ये किसके इक्वल होता है, ये लोअर है तो ये सुप्रीमम के इक्वल होगा, supremum of L P F alpha. ठीक है, ये ये डेफिनेशन होता है। तो हमें एल पी एफ अल्फा, अब एल पी एफ अल्फा निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, इसको हम लोग कुछ इस तरह से लिख सकते हैं कि समेशन कर देंगे और F x delta alpha I ऐसा कुछ करते हैं, मतलब या फिर बोला जाए तो लोअर इंटीग्रल है तो स्मॉल एम आई लेते हैं, स्मॉल एम आई ही लेते हैं। स्मॉल एम आई लेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले अब हमें क्या चाहिए, स्मॉल एम आई और कैपिटल एम आई, ये दोनों रिक्वायरमेंट है ना इसके हिसाब से। तो सबसे पहले हम कैपिटल एम आई निकालते हैं। कैपिटल एम आई मतलब कि क्या हो गया कि सुप्रीमम निकालेंगे हम किसका? X belongs to x i minus one से लेकर के एक्स आई में, ठीक है, एफ एक्स। अब देखो आप कुछ भी लो, एफ एक्स की वैल्यू क्या है, के है। कुछ भी आप इंटरवल बना लो, छोटा लो, इतना छोटा लो या इतना बड़ा लो, ये वैल्यू फिक्स है के, तो सुप्रीमम क्या आ जाएगी, के आ जाएगी, तो ये क्या हो जाएगी, के। उसी तरह से जब आप इन्फीमम लोगे तो ये, सॉरी एम आई लोगे तो ये इन्फीमम आती है, x belongs to same interval f x, सबसे छोटा इन्फीमम, तो ये भी क्या आएगी, के। क्यों? क्योंकि अगर आप छोटा लो, अगर आप एक इंटर मतलब एक पार्टीशन पे बात करोगे, सपोज ये एक्स आई माइनस वन है और ये एक्स आई है, तो ये क्या है, के ही दे रहा है वैल्यू हर एक पॉइंट पे, हर एक पॉइंट पे ये वैल्यू के दे रहा है, तो इस वजह से इन्फीमम भी के, सुप्रीमम भी के, और इस वजह से आप देखोगे कि ये जो आती है a to b f d alpha, ये इक्वल हो जाएगी किसकी, यहाँ सुप्रीमम हमने देखा था, एल है तो स्मॉल एम आई आएगी, सम, तो supremum summation small m i और डेल्टा अल्फा आई, ऐसा कुछ लिख देते हैं हम लोग। तो ये क्या हो जाएगी, के, इसकी वैल्यू क्या है, के, और के तो सब में ही रहेगी, तो के को हम लोग क्या कर सकते हैं, बाहर ला सकते हैं, सुप्रीमम डेल्टा अल्फा आई, कुछ इस टाइप का आएगा हमारे पास, ठीक है। अब हम लोग क्या कर सकते हैं कि आप ऐसे सुप्रीमम रख दो, के रख दो। अब summation of delta alpha i क्या है, तो delta alpha naught plus delta alpha one plus delta alpha two plus delta alpha n, ऐसे कर सकते हैं। तो के लिख देंगे। अब डेल्टा अल्फा नॉट क्या होता है, alpha one minus alpha naught plus ये क्या होता है, alpha one minus alpha, sorry alpha two minus alpha one plus ये क्या होता है, alpha three minus alpha two, ऐसे चलते जाता है, plus alpha n minus alpha n minus one, ये एन माइनस वन तक ही आएगा, ठीक है। कुछ इस टाइप का आएगा, जो भी पार्टीशन पे डिपेंड करेगा। अ, हम्म, ठीक है, तो ऐसे आ गया। अब आप देखो इससे क्या होगा कि कट हो जाएगा, सब कट जाएगा, लास्ट में बचेगा क्या, alpha n minus alpha naught, ठीक है। ये बहुत ही बेसिक ट्रिक है, आप इजीली लगा सकते हो। तो ये के क्या हो जाएगा, और अल्फा एन, अल्फा एन क्या है, अल्फा एन मतलब क्या है, सॉरी अल्फा एक्स एन हो जाएगा यहाँ पे, सॉरी अल्फा एक्स एन और अल्फा एक्स नॉट, ठीक है। अल्फा का तो कोई वैल्यू नहीं होता ना, अल्फा आई मीन्स क्या, डेल्टा अल्फा आई मीन्स हो गया कि alpha of x i minus alpha of x i minus one, यही हो गया ना इसका मतलब, ठीक है। तो यहाँ पे आप चेंज कर देना, थोड़ा सा मैंने गड़बड़ कर दिया, ये डेल्टा अल्फा नॉट है तो इसके जगह पे आपको लिखना पड़ेगा अल्फा सॉरी वन से स्टार्ट होगा, डेल्टा अल्फा वन से लेकर के एन तक, ठीक है। सो डेल्टा अल्फा वन क्या हो जाएगा, अल्फा एक्स वन, मैं फिर से लिख देती हूँ, माइनस अल्फा एक्स नॉट, फिर प्लस डेल्टा अल्फा टू क्या हो जाएगा, alpha x one minus, sorry alpha x two minus alpha x one, फिर इसको प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा, alpha x n minus alpha x n minus one, ठीक है, ये आएगा। तो इसके बाद भी आप देखोगे कि ये कट जाएगा यहाँ तक, ये बचेगा सिर्फ और ये बचेगा। तो फ्रेशली लिख देती हूँ कि, अ, k times of alpha x n minus alpha x naught, ऐसा कुछ आएगा। अब आप ध्यान से देखो तो ये क्या है, k times of b minus a, a, b नहीं, alpha b minus alpha a. क्यों? क्योंकि एक्स एन क्या था, अल्फा एक्स एन, मतलब एक्स एन हम लोगों ने किसको माना है, एक्स एन बी को और एक्स नॉट ए को। तो एक्स एन ए बी और ए को माना है तो आप देख सकते हो इजीली। हम्म, तो ये alpha b minus alpha a आ गया और हमें प्रूफ क्या करना था, ये। तो ये क्या आया, हमारा लोअर इंटीग्रल आया है, ठीक है। उसी तरह से जब आप अपर इंटीग्रल निकालोगे तो भी आप देखोगे कि ये इसी के इक्वल आया है, वो आप निकालना खुद से। यहाँ पे मैंने स्मॉल एम आई लिया, इन्फीमम लेना है आपको और कैपिटल एम आई लेना है, बस इतना ही अंतर आएगा, आप खुद से निकाल लेना। और ये के हो जाएगा और ये भी इक्वल हो जाएगा। तो ये जब दोनों इक्वल हो जाता है तो हम लोग बोलते हैं कि a to b f d alpha exist, ठीक है, एग्जिस्ट बोलते हैं हम लोग। और जब ये फुल इस टाइप का आ गया तो यहाँ पे आप सुप्रीमम भी लगाओगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि ये सिंगल वैल्यू है, सिंगल वैल्यू का सुप्रीमम तो वो खुद ही होता है। तो ये एग्जिस्ट कर रहा है और a to b f d alpha किसके इक्वल होगा, इसी इंटीग्रल के इक्वल होगा, जिसे हम लोग k of alpha b minus alpha a कहते हैं। सो आई होप ये क्लियर हो गया होगा। अब इसके बाद हम लोग एक चीज पढ़ेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि हम लोगों ने ट्वेल्थ से पढ़ रहे हैं। जब हम लोग इंटीग्रेशन पढ़ रहे थे उस टाइम हम लोग limit of limit as a sum पढ़ते थे। ये भी कुछ इसी टाइप का है। एज अ सम हम लोग कैसे बोलेंगे किसी चीज को Riemann Integrable या फिर Riemann Stieltjes sum किसे कहते हैं, या फिर Riemann Stieltjes integrable कब कहेंगे किसी चीज को, तो वो हमें बेसिकली देखना है। ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होता है, अगर आप समझ लो तो इससे काफी सारे क्वेश्चंस हैं जो बहुत इजीली सॉल्व हो जाते हैं। तो अभी हम लोग इसका आज डेफिनेशन देखेंगे और इसका एक थ्योरम देखेंगे, और इससे रिलेटेड अगर कोई एग्जाम्पल है तो वो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में करवाऊंगी। आज मैं नॉर्मल Riemann Stieltjes वाला सम इंटीग्रल होता है उसी से एक थ्योरम बताऊंगी और इसका डेफिनेशन बता दूंगी। इसका कुछ इंपॉर्टेंट कन्वर्जेंस का होता है, इससे इसके कन्वर्जेंस से कुछ आता है, वो सब मैं बता दूंगी आपको आज। सो डेफिनेशन क्या है Riemann Stieltjes sum का, कि एफ कोई भी बाउंडेड फंक्शन है और अल्फा कोई भी मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग फंक्शन है ए बी में, और पी क्या हमने एक पार्टीशन लिया, जो पार्टीशन हम लोग शुरू से ले रहे हैं।
तो फिर अल, इसको हम लोग एक्साई एक्साई पढ़ते हैं, ठीक है, एक्साई इसका जो होता है ये बेसिकली एक्साई पढ़ा जाता है। सो इट्स एक्साई आर बिलोंग कर रहा है एक्स आर माइनस वन से एक्स आर में, मतलब ये कोई भी एक पॉइंट हमने ले लिया है किसी, सपोज कि ये एक पार्टीशन था, अगर ये ए से बी में, तो यहाँ पे अगर एक्स आई माइनस वन है और यहाँ पे अगर एक्स आई है तो हमने कोई भी एक पॉइंट उठा लिया, ठीक है, तो इसको हमने नाम दे दिया एक्स आई आई, ठीक है, मैंने आर नहीं लिया, आई ले लिया यहाँ पे, तो आई दे दिया नाम, यहाँ पे आर लिया तो मैंने आर दे दिया, ठीक है। तो जो सम हम लोग डिफाइन करेंगे एस पी एफ अल्फा से दिखाते हैं। अभी तक हम लोग L P F alpha, U P F alpha वो सब दिखाते थे, ये सम को हम लोग एस पी एफ अल्फा से दिखाएंगे। ये क्या होता है, सम करते हैं हम लोग किसका, एफ ऑफ एक्स आई आर और डेल्टा अल्फा आर। ये डेल्टा अल्फा आर वही है alpha R minus alpha R minus one, मतलब alpha of X R minus one और अल्फा ऑफ एक्स आर, वही सेम मतलब है। ये इस तरह से लिखो या उस तरह से लिखो, इस पे आप लोगों को ज्यादा मतलब ध्यान देने की जरूरत नहीं है, इसका मतलब सेम होता है, ठीक है। सो ये चीजें हैं इसमें। और इसका अगर मैं आपको बताऊं, मतलब बेसिकली अगर मैं इसका फीलिंग बताऊं आपको क्या है, तो हम क्या कर रहे हैं कि हम लोग लोअर सम डिफाइन करते थे जहां पे हम लोग मिनिमम लेते थे, जैसे अगर है तो हम लोग मिनिमम लेते थे कि इस इंटरवल में मिनिमम क्या है तो ये है, तो इससे हम लोग रिलेट करते थे। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, कोई भी पॉइंट उठा के उसके हिसाब से एक बक्सा बना दे रहे हैं और फिर हम लोग काम कर रहे हैं। लेकिन ये तो हो गया सम की बात। अब हमें क्या चाहिए कि Riemann Stieltjes integrable भी होना चाहिए, या फिर ये फंक्शन, ये जो हमारा फंक्शन बोल रहे हैं, सॉरी, ये जो सम है ये कन्वर्ज करेगा किसी एल पर, मतलब इसका कोई फाइनाइट सम आएगा या फिर हाँ उस तरह से आप बोल सकते हो। कब आएगा, जब mu p tends to zero करेगा। म्यू पी का मतलब क्या है, मैं अगर म्यू पी बताऊं तो इसे हम लोग नॉर्म कहते हैं। ये देखो मैंने यहाँ डिफाइन भी कर दिया है नॉर्म। और नॉर्म का मतलब क्या होता है कि डेल्टा आर का मैक्सिमम, ठीक है। ये टेन टू जीरो करवा रहे, कहने का मतलब हुआ कि अगर आप कोई एक बना रहे हो ए और बी, तो आप कोई रैंडम पार्टीशन बना रहे हो, ये तो एक्स नॉट हो गया और ये एक्स एन हो गया, तो आप रैंडम पार्टीशन आप इतने छोटे ही बना सकते हो, आप इतने बड़े भी बना सकते हो, कुछ इस टाइप का आपने पार्टीशन बनाया, ठीक है, कुछ इस टाइप का आपने पार्टीशन बनाया। अब आप क्या कर रहे हो, हर एक पार्टीशन का डिस्टेंस निकाल रहे हो। मान के चलो ये डिस्टेंस आया वन, ये डिस्टेंस आ गया फोर, ये डिस्टेंस आ गया टू, ये डिस्टेंस आ गया थ्री, ऐसा कुछ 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 डिस्टेंस आया है, ये आ गया जीरो पॉइंट फाइव। तो हम क्या कर रहे हैं, मैक्सिमम ऑफ डिस्टेंस ले रहे हैं। तो यहाँ पे आप देखो मैक्सिमम ऑफ डिस्टेंस क्या है, फोर, ठीक है। तो यहाँ पे जो म्यू पी की वैल्यू है या फिर नॉर्म पी की वैल्यू है, इसे हम लोग नॉर्म पढ़ते हैं, इसे म्यू पढ़ते हैं, म्यू।
एम यू म्यू ठीक है? तो ये फोर आ गया। लेकिन हम क्या बोल रहे हैं कि मैक्सिमम डिस्टेंस भी जो है वो ज़ीरो की ओर टेंड कर रहा है। मतलब हम क्या समझ सकते हैं कि अगर हम जो पार्टीशन बनाए हैं, वो एक लाइन की तरह काम कर रहा है। ऐसे ऐसे आप लाइन ही जोड़ रहे हो। तो जब आप लाइन जोड़ना स्टार्ट कर देते हो तो आपको पता होगा कि वो exact value of the integral हमें मिलने लग जाता है। क्यों? क्योंकि आप कर क्या रहे हो? आप ऐसे लिए, एक आपका कर्व है, आप ये लाइन बनाए। अगर आप कुछ डिस्टेंस में बनाओगे तब तो आपको डिफरेंस मिलेगा ना कि कभी ये पोर्शन ऐड नहीं होती है, कभी ये ज़्यादा ऐड हो जाती है। बट जब आप लाइन लोगे तो लाइन में तो ये सब प्रॉब्लम ही नहीं है। आप लाइन में तो एग्जैक्ट पॉइंट को कंसिडर करोगे। इस वजह से आप समझ सकते हो कि mu p tend to zero जब हम लोग लिख देते हैं तो वो एग्जैक्ट वैल्यू देने लगती है और उस सम की वैल्यू और उस लिमिट की वैल्यू। सपोज़ की जो एल है वो एक एग्जैक्ट सम है उस फ़ंक्शन का और उस इन मतलब जो फ़ंक्शन है हमारा उसका एग्जैक्ट सम है तो वो सपोज़ फाइव है। और जब हमने mu p tend to zero पे एस पी एफ़ अल्फ़ा निकाला है मतलब कि डिस्टेंस को इतना ज़्यादा छोटा रखा है तो उस टाइम पे आई है सपोज़ जितनी भी आएगी तो उन दोनों की जो डिफरेंस है वो लेस देन एप्सिलन होना चाहिए। और एप्सिलन तो हम लोग चूज़ करते हैं तो एप्सिलन को हम लोग ज़ीरो की ओर भी मान सकते हैं। तो एक्स जो है वो ऑलमोस्ट फाइव देने लग जाएगी। हो सकता है four point nine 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 देते चले जाए तो इसको हम लोग फाइव ही कंसिडर करते हैं। तो डिफरेंस इतनी ज़्यादा छोटी हो जाती है कि वो एग्जैक्ट वैल्यू आने लगता है। इस वजह से होता क्या है कि जो एस पी एफ़ अल्फ़ा होती है, वही हमारी रीमान स्टिल्जेस इंटीग्रल बन जाती है। क्यों बन जाती है? क्योंकि आप देखो क्या कर रहे हो, आप एग्जैक्ट एग्जैक्ट वैल्यू ही तो निकाल रहे हो ना यहाँ पे ऐसे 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 लाइन दे करके। तो एग्जैक्ट वैल्यू निकालने से क्या होता है तो इसी से फिर ये थ्योरम आती है। इसीलिए हम लोग बोलते हैं ये कन्वर्ज कर रही है, और जब ये कन्वर्ज करने लग जा रही है तो फिर यहाँ से इसके कोरोलरी के हेल्प से ये एक थ्योरम आया है। थ्योरम क्या है कि अगर नॉर्म पी टेन टू ज़ीरो या फिर mu p tend to zero S P F alpha exist, अगर ये एग्जिस्ट कर रहा है तो हम लोग एफ़ को रीमान स्टिल्जेस इंटीग्रेबल बोलेंगे। कब बोलेंगे? सॉरी uh, मतलब बोलेंगे अगर ये एग्जिस्ट कर रहा है, वेरिएट नहीं कर रहा है, इक्वल आ रहा है हर तरह से, तो इसको हम लोग बोलेंगे Riemann Stieltjes integrable on A B, और इसकी जो वैल्यू होती है वो इंटीग्रल के इक्वल हो जाती है, जो मैंने अभी आपको फील दिया था, ये होने लग जाती है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरम नहीं है to be asked in exam, but हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है to remember to solve the question. Okay, और फिर जब आपके एग्जाम्स नजदीक आएँगे तो फिर मैं कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरम्स एज अ लिख के बता दूँगी जरूर, कि जिससे आपको बहुत हेल्प हो जाए कि हाँ एग्जैक्टली इस टाइप के क्वेश्चंस आएँगे, या फिर मतलब बोलते हैं ना बेसिकली गेस्ट क्वेश्चंस, आप समझ रहे हो।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन मैं आपको नेक्स्ट क्लास में करा दूँगी। और एक दो थ्योरम है जो कि थोड़े लंबे होते हैं तो वो मैं एक एक थ्योरम करके जब प्रूव करूँगी तो मैं आपको अपलोड कर दूँगी। बेसिकली वो लेक्चर्स नहीं होंगे, वो थ्योरम्स होंगे, इंपॉर्टेंट थ्योरम्स करके। जैसे कि एक थ्योरम होता है कि एफ अगर कंटिन्यूअस फंक्शन हो जाए, ठीक है, एफ कंटिन्यूअस फंक्शन है और अल्फा जो है वो मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग है। आप मेरे कुछ कुछ वर्ड से फेमिलियर है ना कि मैं अगर ऐसे लिख दूँ तो आप समझ जाना ये कंटिन्यूअस है, ये फंक्शन है। एम आई लिख दूं तो मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग है। अगर ये होता है तो एफ डी अल्फा, ये Riemann Stieltjes इंटीग्रल है। एफ या फिर ऐसे बोल सकते हैं कि एफ जो है ये बिलोंग करता है आर ऑफ अल्फा में, मतलब एफ जो होता है वो Riemann Stieltjes integrable होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है जो कि मैं आपको नेक्स्ट क्लास में करा दूंगी। इस क्लास का बेसिक जो मोटिव था वो था कि आपको क्वेश्चन सॉल्व कराने सिखाना। ये तो मैंने अभी सिर्फ एक बेसिक सा क्वेश्चन उठाया है जिससे कि आपको फील आ जाए इजीली कि कांस्टेंट में क्या होता है। कांस्टेंट तो होता ही होता है इंटीग्रेबल, ये आप लोग ट्वेल्व से पढ़ रहे हो। मैं कुछ और भी टिपिकल क्वेश्चंस उठाऊंगी जो आपको सॉल्व करने बताऊंगी। और दूसरा जो मोटिव था इस क्लास का वो था कि Limit of Sum बताना, कि सम की भी हेल्प से हम लोग इंटीग्रेशन निकाल सकते हैं अगर हम सम एक एक लाइन में करने लगे, इतना पतला लाइन हम जोड़ने लगे कि वो एग्जैक्ट फंक्शन देने लग जाए हमें, ठीक है। सो यही दो बेसिक मोटिव था इस क्लास का। एंड नेक्स्ट क्लास बहुत इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे और कुछ थ्योरम्स के लेक्चर्स मैं अपलोड करूंगी जो कि सिंगल सिंगल सिर्फ थ्योरम कवर करेगा, तो आप उसे जरूर देखना। And thanks for watching.